हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आपका द पीपल मेडिकल चैनल पर। देखिए, आज इस वीडियो में जानेंगे clonafit 0.25 md tablet के बारे में। जानेंगे ये कि भाई ये कहाँ पर काम आती है, कब इसको यूज किया जाता है, क्या इसकी कोई आदत पड़ती है, कितने दिन तक ली जाती है, इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, कितनी डोज ली जा सकती है। वीडियो पूरा देखिएगा संपूर्ण जानकारी के लिए। तो शुरू करते हैं। देखिए, clonafit जो आता है एक ब्रांड आता है, मैनकाइंड कंपनी का ये ब्रांड आता है, मैनकाइंड फार्मा कंपनी बनाती है, काफ़ी ज़्यादा जाने मानी कंपनी है, चलने वाले प्रोडक्ट इसके आते हैं। दोस्तों, ये जो clonafit टेबलेट है ये डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन है, यानी डॉक्टर ही प्रिस्क्राइब करते हैं, कभी भी सेल्फ यूज मत कीजिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। दोस्तों, इसके अंदर जो कंटेंट आता है उसका नाम है clonazepam 0.25 mg में, और ये MD आता है, यानी माउथ डिसोल्व आता है, जल्दी घुल जाती है। अगर आप बिना पानी के साथ लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, जीभ पे रखोगे तो घुल जाएगी। देखिए, जो clonazepam होता है ये बेंजोडाइजीपाइन कैटेगरी के अंदर आता है, और ये जो बेंजोडाइजीपाइन कैटेगरी के अंदर आने वाली जो दवाइयाँ होती है ये गाबा केमिकल मैसेंजर को बढ़ाकर काम करती है, जी ए बी ए गाबा। देखिए, ब्रेन के अंदर काफ़ी सारे केमिकल मैसेंजर होते हैं, जैसे कि सेरोटोनिन हो गया, उसी तरह से दोस्तों गाबा केमिकल मैसेंजर भी होता है। और ये जो गाबा केमिकल मैसेंजर होता है, जब ये डाउन होता है तो व्यक्ति को एंजाइटी प्रॉब्लम होती है, एंजाइटी डिसऑर्डर होता है, पैनिक डिसऑर्डर होता है। तो वहां पर उस केमिकल मैसेंजर को ये बढ़ाकर काम करती है और एबनॉर्मल एक्टिविटी को ये कम करती है। एक्सेसिव एक्टिविटी जो दिमाग के न्यूरो सेल्स के अंदर चल रही होती है, दिमाग के अंदर जो मसल्स होते हैं, जो सेल्स होते हैं, उसके अंदर जो एक्स्ट्रा स्ट्रेस आ रहा है, व्यक्ति को एंजाइटी प्रोड्यूस कर रहा है, जिसके कारण एंजाइटी हो रही है, उसको ये रिलैक्स कर कर काम करता है। तो ऐसी एक्टिविटी को डाउन करता है जो कि टेंशन को पैदा कर रही है, और उस केमिकल मैसेंजर को बढ़ाकर काम करता है जो कि व्यक्ति को तनाव मुक्त करते हैं, खुशहाल बनाते हैं, मूड को फोकस करते हैं, एनर्जेटिक बनाते हैं। तो उस केमिकल मैसेंजर को अप कर कर काम करते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ जो ब्रेन के अंदर इलेक्ट्रिक सिग्नल होते हैं उसको स्लो कर कर भी ये काम करती है, जिसके कारण दौरे की प्रॉब्लम होती है व्यक्ति को। जो इलेक्ट्रिक सिग्नल होते हैं वो जब ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो दौरे आते हैं, जिसको हम कहते हैं इपिलिप्सी होना, दौरे आना। तो इपिलिप्सी की प्रॉब्लम में भी बढ़िया काम करती है। इसको काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर एपिलेप्सी की प्रॉब्लम में देते हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक सिग्नल को स्लो कर कर काम करती है, जिससे कि व्यक्ति को एपिलेप्सी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अगर इसके यूज की बात करें डिटेल से, तो पहले इसका यूज होता है एपिलेप्सी की प्रॉब्लम यानी दौरे की प्रॉब्लम में। दूसरा इसका यूज होगा पैनिक डिसऑर्डर में, यानी बेफालतू का डर लगना, जो चीज़ हो ही नहीं उसको बार बार में सोच के डरना, एक डर सा बैठ जाना, अकेले होने का डर, किसी चीज़ का डर, ये हो जाएगा तो वो डर, तो डर लगना बेफालतू जो हो ही नहीं सकता, फ्यूचर को सोच के डर। तो ऐसे जो डर होते हैं उसको पैनिक डिसऑर्डर कहते हैं। उसको लगता है कि कुछ घटना होने वाली है, उसको कुछ लोग चोट पहुंचा सकते हैं, उसको ऐसा लगता है, तो वो डरता है उस चीज़ को सोच सोच के, तो उस एक्टिविटी को कम करता है। तीसरा इसका यूज किया जाता है एंजाइटी डिसऑर्डर की प्रॉब्लम में। एंजाइटी डिसऑर्डर में दोस्तों कई सारी सिग्नल होते हैं, जैसे कि व्यक्ति को आइसोमेनिया हो जाता है, नींद आने में दिक्कत होती है, नींद नहीं ले पाता, थॉट्स नेगेटिव हो जाते हैं, गलत विचार दिमाग में आते हैं, या तनाव ले लेता है, मूड को ख़राब रखता है, फोकस नहीं रह पाता, ठीक है, असामान्य व्यवहार करता है, तो काफ़ी सारा सिग्नल इसके अंदर आता है जिसको हम कहते हैं एंजाइटी डिसऑर्डर होना। तो ये एंजाइटी कारण होता है, तो उस कंडीशन में भी इसका यूज किया जा सकता है। देखिए इस टेबलेट की कुछ सावधानियां हैं, जैसे कि आपको एक तो अल्कोहल के साथ इसका यूज नहीं करना है, बहुत ज़्यादा असुरक्षित है, ठीक है। आपको गाड़ी चलाते समय भी यानी ड्राइविंग करते समय भी इसका यूज नहीं करना है, असुरक्षित है बहुत ही ज़्यादा। नींद आ सकती है इस टेबलेट को लेने के बाद, नुकसान हो सकता है, दुर्घटना हो सकती है। तो शराब के साथ और आपको ड्राइविंग करते समय इसका यूज नहीं करना है। प्रेगनेंसी ब्रेस्ट फीडिंग में यूज किया जा सकता है, लेकिन गायनकोलॉजिस्ट डॉक्टर वहां पर स्पेशल देख के ही प्रिस्क्राइब करते हैं, तो सेल्फ यूज मत कीजिएगा। आपको कोई किडनी लीवर की डिजीज है, डॉक्टर को बता के यूज कीजिएगा, कर सकते हैं लेकिन डॉक्टर को बता दीजिएगा। इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि व्यक्ति को नींद आने में भी दिक्कत हो सकती है, ये भी हो सकता है कि नींद ना आए, या हो सकता है कि कब्ज बनने लगे, नोज या वोमिटिंग प्रॉब्लम होने लगे, फटीग होने लगे, थकान होने लगे, तो ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसके, लेकिन ये बहुत ही माइनर होते हैं, महसूस नहीं होते, चले जाते हैं कुछ दिन के बाद। और अगर हो ज़्यादा ही दिक्कत आ रही है तो डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए। इसके डोज की बात करूं तो इसकी कोई डोज फिक्स नहीं होती है, इस टेबलेट की कोई फिक्स डोज नहीं होती है, अलग-अलग प्रॉब्लम में अलग-अलग चल सकती है। अगर हो सकता है किसी को नींद आने की दिक्कत है, वहाँ पर डॉक्टर ने दिया है तो वहाँ पर दो तीन दिन के बाद ये बंद हो जाती है, ज़्यादा लंबी नहीं चलती, क्योंकि ये हैबिट वाली टेबलेट होती है, इनकी आदत पड़ जाती है। फिर टेबलेट लेने के बाद ही नींद आती है और फिर धीरे-धीरे इसकी मिलीग्राम बढ़ती जाती है। तो नींद आने की प्रॉब्लम में हो सकता है डॉक्टर एक या दो दिन के लिए दे दे, वो भी कोई कारणवश, ठीक है, उसके बाद ये बंद हो जाती है। हो सकता है कि एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है थोड़ी लंबी चल जाए, तो अलग-अलग प्रॉब्लम में अलग-अलग हो सकती है, ठीक है, दिन में एक हो सकती है, रात को एक हो सकती है, आधी आधी भी हो सकती है, तो डिपेंड करता है। तो संपूर्ण रिव्यू था clonafit 0.25 mg MD tablet के बारे में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।